गुड मॉर्निंग स्टुडेंट क्लास 12 पॉलिटिकल साइंस हमारा चैप्टर चल रहा था भारत की संग्य व्यवस्ता और हमने संग्य व्यवस्ता के मूल तत्व और इनकी विशेष्टाएं आधी के बारे में हमारी पिछली क्लासों में पढ़ा कुछ इसमें चीजे रह देख रहे हैं देखिए मतलब हमने संग्वाद के जो तत्विते वो भी देख लिए और एकात्मक्राशन में वस्ता के जो तत्विते उनको भी हमने देखा हमारी क्लासों में अब इनकी जो प्रवर्तिया कुछ विशेष्टा है और कुछ शब्दावली आई वी है उनको हम आज की क्लास में देखेंगे देखेंगे बारतिय संग्वाद को सविधान विद कैसी वियर के शब्दों में अर्द संग्वाद कहा इदे को याद रखना मोस्ट है कि कैसी वियर ने से क्या कहा है संग्वाद को क्या बोला है सविधान विद जो सविधान के निर्माताओं म स्योगी संगवाद का है अब स्योगी संगवाद कैसे का है वो भी आगे मैं शवदा वाली میں आपको बता तूंगी और अर्ध संग है यानि मतलश पूरा रहे तो संगवाद है हमारा और इसमें एकातमक्ता कि जैसे हमने हमारी जो कलवाली कैसा हुआ कि राज और केंद्र दोनों ही सयोग करके हमारी फूरी शाषिन विवस्ता को इन्होंने चला रखा है बारतिय संगवाद विशुष सेदान्तिक संगवाद नहीं है विशिष्ट बहुल वादी परस्तितियों में इसमें एकात्मक शक्ति प्रदान की गई है यानि ह यह नहीं कह सकते हैं कि पूरा रूप से यह शुद्ध सेदान्तिक संगवाद है यानि पूरा मलब हमने राज्य को प्रबल बना रहा है जैसे हमाने बात करी थी कि अमेरिका का जो संगवाद है उसमें राज्य बहुत शक्ति शाली है हमारे यहां पर ऐसा नहीं है हमने राज्य क्या हो जाते हैं थोड़े शक्ति ही होते हैं राष्ट्री विकाश परिश्द शेत्री परिश्द साथ ही नीति आयोक इत्यादी जैसी महत्पून संस्ताओं से संगवादी सरूप में राज्य की भागेदारी को सूनिशित करने का प्यास किया गया है अब जो गिएदारी निशित्त करती हैं संग्वादी के दोर में केंद्र कििस्तेथी सभावाई क्रूप से कमझवती गई य romance सरकार आप जानते हैं कि एक दल को जब बहुमत नहीं मिलता है तो कई दल मिलकर सरकार का करते हैं है नहीं तो ऐसी सरकार कुश कहते हैं George इना तो आप अपस्ट रूप से बहुमत प्राप्त नहीं होता है तो कई दल मिलकर आपस में सरकार का निर्मान करते हैं उससे सांजा सरकार कहते हैं तो अगर ऐसी इस्तिति होती है तो क्या होता है हमारे जो केंदर में सरकार होती है उसकी इस्तिति क्या हो जाती कमजर हो जाती है वह करति कर यदिया अब देखो कई बार की राज्यों के द्वारा के प्रती अपने सरिकायतें के स्थितिया है जिसे आपने सरकारिया आयोग 1983 में आया था नोट डाउन कर लीजिए 1883 में एक गटन किया गया 1983 में सरकारिया आयो वह इसलिए गठित किया गया ताकि केंद और सरकार के बीच में जितनी कोई भी समश्य आ रही है या कोई भी प्रकार की मन भुटाव या अन्बन का जो हुआ है उन समश्याओं को यह समाधान कर सके अब देखिए अब देखो मैंने कल दो तिन बार नाम आया था संग्य सुची राज सुची समवर्थी सुची और विस्ट शक्तियां क्या होती है उनके बारे में हम देख लेते हैं मैंने इसे बता दिया था फिर भी एक बार यह आपको अच्छा नोट्स हैं आपको समय समय पेन में काम आते रहेंगे संग्य सुची भारती सविदान दोरा प्राप्त वे सुची जिसमें वर्नित विश्यों पर कानून बनाने का अधिकार केवल केंद्र सरकार को होता है संग्य सुची में प्रती रक्षा विदेशी मामले बैंकिंग संचार वे मुद्रा आदी लास्टे में तो पर चैसे मेर पर पर केंदर सरकार का है नियंत्रन है तो ऐसे मामले अदेगो संग्य। में कौन सी साख रवस्ता है आपने 10th क्लास में पढ़ा होगा साख निदारित की जाती है तो यह सब केंद्र के होते हैं राज इस प्रकार की कोई भी विवस्ता नहीं करता है मुद्रा पैसो से सम्मंदी जैसे अभी अपने हुआ था आपने देखा था कि 500 की नोड बंद हो ग 38 सविदान द्वारा प्रदत 20 सुची जिसमें वर्नित विश्यों पर कानून बनाने का दिकार के विल राज सरकार को होता है राज सुची में जैसे पुलिस व्यापार वानिजे कर्शी सिचाई आदी प्रांती वैस्तान ये मेंत के विशे सम्मंदित हैं यानि प्रांत के य सहां मिल रही है जनता को कोई दिक्कत हो एक उसे समंदित मैत्वी वह कानून बना सकती है अब संवर्ती सुची संवर्ती सुची जैसे मैंने आपको बताया था कि भारती समुदान द्वाल्य प्रदक्त वैस सुची जिसमें वर्नित विश्यों पर केंदवे राज सरकार ये पर केंदर भी अपने कानून बना सकती है और राज भी अपने कानून बना सकती है अब वन विहा वन जैसे हमारे आपे कहां पर हमने 11 क्लास में पढ़ा था जो ग्रोफी में आगर आपको पता है तो कि बही कितने वनों पर कटाई की जा सकती है कितने वन सरक्षन में रहेंगे तो यह सब कानून राजी सरकार भी बना सकती है और केंदर सरकार भी बना सकती है तो इस प्रकार से ऐसे विशया जिस पें केंदर और राजी दोनों ही कानून बना रहे हैं वो कौन से सुची में आएंगे समवर्थी सुची में आएंगे कल बात हो गई थी परन तो फिर भी मैंने का एक बार इनके नोटस इनके पास लिखे वे रहे इसलिए मैंने ये आज लिखे वे नोटस के कारण आपको ये आज वीडियो में ये सब हमारे जो क्लास है उसमें ये डाला है अब देखिए अफसिस्ट सूची ये भी एक बात आई कि अफसिस्ट सूची किसे कहते हैं सत्ता के विवाजन में जिन विश्यों को सम्मलित नहीं किया गया है वे अफसिस्ट सूची में सम्मलित हैं हमारे सविदान के अनुसार अफसिस्ट सूची में विश्य केंद सरकार के अधिकार शेत्र में आते हैं तो कई विश्य ऐसे हो कुछ भी निन्नय लेने का या कानून बढने का अदिकार किसको होता है सिर्फ केंद्र का होता है ठीक है तो एससे भी शक्तम सुची में डाले जाते हैं ठीक है ना तो इन चीज़ तीन सुची आया थि राज सुची संग सुची संवर्ति सुची और एक अवसिष्ट जो सुची होती है यह सुचिया तो दी नहीं है पर उसको भी शामिल किया तो चार सुचिया इनको आप अच्छे से याद रखेगा कि इसमें क्या-क्या है अब एकल नागरिकता बार-बार मैं बोल दी आपको कल वाली नहीं लिखा है आपने तो एक पर इसको नोटाउं कर लिजेगा एकल नागरिकता का अर्थ है कि प्रतेक व्यक्ति भारत का नागरिक को चाहिए किसी भी इस्तान पर निवास करता हो या किसी भी इस्तान पर उसका जन्म हुआ हो यानि हम किसी भी जगह के हो परंतु हम क्या बार्फ के ही नागरिक हैं यहनम राजस्तानी गुजराती नहीं है अब राष्ट विकाष प्रिशर दे रहे हैं केंदॡ की सरकार में तो वो देख लेते हैं कि अमें एक में स्तापित संस्ता जिसका उद्देश राज्यों को रोजनों के निर्मार में सह भागी बनाना है यानि 1952 में इसका निर्मार हुआ था और कोई भी योजना बनाते हैं केंद सरकार तो इसमें राज्यी भी क्या करें अपनी भागेदारी निभा सके इसलिए राश्टी विका इस परिशद है इसका जो अद्धिक्ष्ट गोन होगे हमारे नंदर मोदीच हो गए और हमारे राजस्तान सरकार की जो अशोग गैलोजी है मुख्य मंत्री है वह भी मां के सदश्य होंगे क्योंकि वह मुख्य मंत्री के पदपर है अब कोई भी केंदर कोई भी योजना बन सकते हैं इन सब का वह अपना मत वहां पर प्रस्तुत कर सकते हैं अब अंतराजिय परिशद सविदान के अनुशे 263 में तहत गठित परिशद है और इसका मुख्य कारे राज्जों के मद्ध उत्पर होने वाले विवादों की जांच करना एम समाधान हितु परामस्त देना है अब अंतराजिय परिश्द अब किसी बीवाद को क्या होता है नदियों का पानी होता है अपने कई बार सुना होगा कि मारास्ट में और आंदर में लड़ाई हो गई करिश्टन नदी के पानी को लेकर नदी जल विवाद हो गया यह तो होता है नदियां बहरी है वो अब पानी को लेकि उस पर बांद बने वे हैं। कई बार बार च्वाद होता है। Appeень जो झायक हरे यह भात बहुता हैं। आप यह इस प्रकार से नदियों का जैसे होता है सिमहों को लेकर राजों में आपस प्रार यह पोवी देख नहां। तो अंतराजिये परिशद्द जो है वो इन विवातों को समाप्त करने में कारे करती है अब इस शेत्रिये परिशद्द इसका गटन राश्पति द्वारा किया जाता है इसकी स्टापना का मुख्य उदेश जनता में भावत्मक एक्ता उत्पन करना था शेत्र के एकिकरत्वे तो कारे करना है राश्पति द्वारा इसका गटन किया गया है और जो मूल देश्य वो है जनता में भावत्मक पर हमारा पूरा जो शेत्र को लेकर सारी जनता एक रूप से भावत्मक रूप से जुड़ीवी रह और उसका विकास करने तो महां पर कई योजनाओं का निर्म योजनय आयोग था आको जो पंचवर्शी योजनय बनती ना उसमें योजनय आयोग का एक बनी भी थी उसके जगह जो हमारे नरेंदर मोती जी आये उन्होंने नीती आयोग की स्थापना किया यह सरकार के टैंक के रूप में कारी करती है यहनी सरकार जो विचार कर रही है योजनय बना रहे हैं कि ठोब पांस साल के लिए सरकार आती है अब पांस साल में सरकार किस कि प्रकार के योजनय बनाएं किस कि कि इस मेंधिन फ्रौ। कि इस मैं पांच साल के जैसे हमारी जब सरकार अपना चुनाव लड़ती है कोई भी तो कोई भी जो हमारा दल है वो बदाता है कि अगर हमारी सरकार आएगी तो हम यह कारे करेंगे वह कारे करेंगे जैसे अभी हमारे नदंदर मोदी जी आयतनुने नहीं का था मैं 307 खतम कर देखेंगा जैसे नहीं तरन बील लाओं गाउंगा वह पहले एक भेज देते हैं उसी प्रकार से फिर सरकार बढ़ने के बाद पांस साल तक वह क्या क्या कारी करेगी उसका क्या मैं उद्देश्य है कितने परचंट वह अपने उद्देश्य को पूर्ति करेंगी वह सब उ यूजण आयोग थी और 2015 में वह निटी आयोग बना अब बार बार नाम आया एकात्मक शाषण विवस्ता तो वह क्या है देखिए यह शाषण विवस्ता जिसमें सभीदान दौरा राजी की संपूर्ण शाषन शक्ति केंदर सरकार में नीत होती है एकात्मक शाषण विव संग और राजिस सरकार के मदश्वाइब करने देखिए अब देखिए कुछ और है सीनेट एक आपके लेसन में नाम आया सीनेट क्या है जो सीनेट है वह अमेरिका की विरस्ता पिका का दित्तिय सदन है जैसे हमारे ना लोकसवा राजी सबा तो यहां पर दित्तिय सदन कौन स संगवाइब करनेट देखिए संगवाइब और ने यह दो कनें मिले के कार्यें तो माकिस समवन्वे अननृनमें पर बल्लदियार जाता है ग्रीन वील आस्टी नमक विधवान ने बारते संगवात को संगवाद का है क्योंकि हमारे यहां देखिए केंदर और राजी दोनों ही संगवानाओं पर यहां पर कोभी पहाँ संगश और दमन होता है थोड़ा-थोड़ा होता है को भी वाज जाती है पर वो खतम हो जाता है परन्तु आज केंदरो राजी तभी हमारा आखंड बारत बना हुआ है क्योंकि दोनों कितना भी बीश में वाद विवाद हो परन्तु वे एक दूसरे की सहयोग के साथ जुड़के और फिर पूरी हमारे बारत की शार्षन विवोस्ता को बनाये रखने का कारे करते हैं तो आज हमने हैं हमारे जो लेसन था संगभाद की जो आधार बूत्तत है वह उसके वारे में काफी जानकारी लिए आज की क्लास में इतना ही और बात हम अमरे अगली क्लास में करेंगे तब तक के लिए धन्यवाद